मुझे पता है बहुत सेंसिटिव टॉपिक है, लेकिन सिर्फ मैं इतना कहना चाह रहा हूँ कि हमेशा जो है एक कॉमेडियन के ऊपर में ही टारगेट किया जाता है, और हमेशा ऐसा नहीं कि सिर्फ कॉमेडियंस पे, उन सभी लोगों पे जो भी किसी चीज़ को लेकर के पॉइंट आउट करते हैं। मुझे जहाँ तक लगता है कि एक देश जो है अगर उसके बारे में कोई कुछ बुरा बोल रहा है तो उसको एज अ फीडबैक लेकर के आगे बढ़ जाना चाहिए और उस पर काम करना चाहिए। लेकिन कुछ लोगों का कहना यह है कि भाई Vir Das ने जो है बाहर जा करके अमेरिकन्स के सामने में हमारा इज्जत डुबा दिया है। देखो, उन्होंने बात की है दो इंडिया के बारे में, और वो दो इंडिया क्या है, मतलब एक इंडिया जहां पे बहुत सारी प्रगति हो रही है, बहुत अच्छी अच्छी चीजें हो रही है, लेकिन उसके अलावा जो है एक दूसरा इंडिया है जिसके अंदर में जो बहुत सारी बुरी चीजें भी हो रही है, और उसी चीज को जो है कॉमेडी के जरिए लोगों को बस बताया। अब लोगों को हंसी आ रही है क्योंकि वो कॉमेडियन है, उन्होंने उसके ऊपर में जोक बनाया है। अब सवाल यह है कि जोक एग्जैक्टली फिर कॉमेडियन किस बात पे मारेंगे? माँ बाप पे नहीं मार सकते। अगर माँ बाप पे मारा तो भाई देखो जिन्होंने पाला पोसा उन्हीं को जो है मजाक बना करके रख दिया इसने। अगर आप वाइफ पे बनाते हो तो यार औरत का मजाक उड़ा रहा है। अगर किसी के बॉडी के ऊपर में बोलते हो कि ये मोटा है, ये पतला है, ये सुकड़ा है, काला नाटा जो भी है, उसके ऊपर में भी नहीं कर सकते। धीरे धीरे इनका जॉनरा खत्म हो रहा है। अब देखा जाए तो इन लोगों ने जो है रियल फैक्ट जो है, मतलब जो चीजें सच्ची में हो रही है उस चीज को लेकर के जो है एक कॉमेडी के वे में लोगों के सामने में रखना शुरू कर दिया। अब उसके ऊपर में भी प्रॉब्लम है। ये तो था उनका वन साइड, और जो दूसरा साइड है जो कि वो धर्म के बारे में बोल रहे हैं कि मतलब रामायण महाभारत इन सब के कैरेक्टर्स को उठा करके अगर कुछ वो मजाक बना रहे हैं तो भाई उसके लिए तो भाई टोटली अगेंस्ट हूं मैं भी कि भाई किसी की सेंटिमेंट होती है उसके साथ में जुड़ी हुई, वो बहुत सारी चीजों को लेकर के जो है अपने आप को मतलब जुड़ा हुआ महसूस करते हैं और उस पर सोचते हैं कि भाई हम इनके वजह से जो है मोटिवेट हो सकते हैं, हम इनके सहारे जो है अपनी ज़िंदगी आगे बढ़ाए जा रहे हैं, तो इस चीज़ के ऊपर में तो मजाक नहीं होना चाहिए। लेकिन इंडियन पब्लिक का और खास करके जो बहुत सारे क्रिएटर्स है जो इनके अगेंस्ट में जो है वीडियो बना करके बोल रहे हैं कि यार जा करके छीछी करवा दिया, थूथू करवा दिया, तो मुझे सिर्फ एक बात बताओ, क्या हमें अफगानिस्तान के बारे में नहीं पता है कि वहां पे क्या हो रहा है, या फिर जो तालिबान में हुआ है वहां पे एग्जैक्टली क्या हो रहा है, क्या वो इंडिया को नहीं पता है? पाकिस्तान में क्या हो रहा है उसके बारे में क्या इंडिया बात नहीं करता है? अमेरिका में भी कुछ भी बुरा भी होता है तो उसके पर उसके पर में भी तो हम लोग भाई टिप्पणी करते हैं ना। तो भाई ये चीज सोचना कि भाई उन लोगों को नहीं पता था, हम जा करके बता रहे हैं और खुद से जो अपनी देश की जो है इज्जत की मिट्टी पलीत कर रहे हैं, तो वही ऐसा नहीं है, सबको पता है कि इस देश में क्या चल रहा है। अब अगर इस चीज को लेकर के ऐसा मोड़ रहे हो कि भाई ये चीज बता करके जो है लोगों के सामने में छीछी तू तू कर दिया, तो भाई ऐसा नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इनको जो है इस चीज के ऊपर में आप पूरे तरह से उनकी खिलाफी कर सकते हो, अगेंस्ट जा सकते हो कि भाई इन्होंने धर्म को लेकर के बोला है, राम एंड सीता के ऊपर में, लक्ष्मण के ऊपर में जोक बनाया है, that's very bad and we should take action on that कि हाँ भाई इस चीज के ऊपर में नहीं होना चाहिए, किसी भी धर्म के बारे में किसी भी चीज के बारे में नहीं बोलना चाहिए। लेकिन देश की जो प्रॉब्लम है वो तो मजाक मजाक में ही सामने रख रहे हैं। इससे पहले कुणाल कामरा, उसके बाद से मुनव्वर फारूकी, इन सभी लोगों को सिर्फ इस चीज पे रोक दिया गया था क्योंकि जो रूलिंग पार्टी है उसके अगेंस्ट में थोड़ा सा भी अगेंस्ट जाकर के बोलते हैं तो भाई वहां पे बैन हो जाता है, चलती शो जाकर के रुकवा देते हैं।
तो आपको लगता है कि भाई ये चीज़ देश के अंदर में हो रही है, देश के अंदर में ही है और किसी को नहीं पता चल रहा है, ठीक है। वो जोक मुझे कहीं ना कहीं सही लगा यार कि आज भी जब लड़कियां अगर कुछ और पहन करके जाए जो कि लोगों के नज़र में बहुत ही अलग तरह का कपड़ा हो जाता है, वो अगर पहन करके जाती है तो लोग सीधा बोलते हैं ओहो क्या चीज़ है भाई, इधर हम भी है, ये सब चीज़ बोलते हैं। और उसी चीज़ को अगर उन्होंने जोक के हिसाब से बता दिया है कि आप इंडिया में जाओ, एयरपोर्ट के बाहर जाओ तो वहाँ पे रिक्शे वाले, टैक्सी वाले जो कुछ इस, इस तरह से बिहेव करते हैं, उनको लगता है कि जो आए हैं वो उनको अपनी भाषा के अलावा हिंदी नहीं आती और उनको नहीं समझ में आएगा, हम उनके पीठ पीछे जो मर्जी वो बोल देते हैं। तो अगर इस चीज़ को रेक्टिफाई किया है कि भाई ये प्रॉब्लम है, क्या प्रॉब्लम है यार उस चीज़ में। उन्होंने ये कहा कि भाई आ, हमारा देश बहुत आगे बढ़ रहा है, लेकिन हाँ रात होते ही जो है रेप करना शुरू कर देते हैं। भाई अगर आप आंकड़ा जा करके देखोगे तो मोर देन 90% केसेस रिपोर्ट ही नहीं होते, सिर्फ ये सोच करके कि समाज क्या सोचेगा। और उसमें से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो कि भाई जानबूझ करके रिपोर्ट नहीं करते और उसी चीज को देख करके रेप जो केसेस है ना वो बढ़ते ही जा रही है। हम जितने भी रिपोर्ट, जितने भी न्यूज सुनते हैं ना, वो कुछ भी नहीं है बॉस। और I was shocked recently जो है मुंबई जैसे शहर में, जहाँ पे कहते हैं मुंबई कभी नहीं सोती, और वहां पे लड़कियां जो है आराम से घूम सकती है, फीमेल के ऊपर में कोई प्रॉब्लम ऐसा नहीं आ सकता है, वहां पे भी हो चुका है, घाटकोपर का केस था। तो अगर कोई ये कह रहा है कि अच्छा तो तुम जहां पे रहते हो तुम्हारे आसपास में बस रेप ही हो रहा है, तुमको इंडिया बस ऐसे ही दिखता है, भाई कोई किसी की बुराई नहीं कर रहा है। अगर टीचर जो है आपके रिजल्ट्स में दिखाते हैं कि आप यहाँ यहाँ पे अंडा लाए हो, दैट डजेंट मीन कि वो स्कूल से निकालना चाहते हैं, दैट्स मीन कि आप इसके ऊपर में काम करो और अच्छे मार्क्स लेकर के आओ। अब इसके ऊपर में कुछ लोगों का ये कहना था कि अगर डॉक्टर जो है तुमको कुछ बीमारी बताएगा तो वो जा करके फॉरेन कंट्री में तुम्हारा रिजल्ट सबके सामने में देगा क्या? यार रणछोड़ दास बनना बंद कर दो यार, मतलब वो जिस तरह से कहता है थ्री इडियट में, बात वो बिल्कुल भी नहीं है, पर अपने हिसाब से तोड़ मरोड़ के रख रहे हैं। मजे कर रहे थे ठीक है, लेकिन बस वो धर्म वाला एंगल छोड़ करके सारी चीज वाज राइट। आप जितना भी जितना भी बोल लो कि हमारे देश की मतलब छीछी थूथू हो गई बाहर में जा करके, बट दैट्स द फैक्ट, और उस सच्चाई से मुंह नहीं मोड़ सकते। बेटर है एक्सेप्ट करो और ये चीज भूल जाओ कि बाहर की देश जो है इस बारे में नहीं जानती थी। ये किम जिंग योंग का देश नहीं है यार जो मतलब नॉर्थ कोरिया में बैठ करके उसको लगता है हम जो तीन चैनल दे रहे हैं उसी के अंदर में तुम गाना सुनोगे, उसी के अंदर में देश के बारे में सुनोगे, बाहर की कोई न्यूज़ नहीं रहेगी, कोई ब्राउजर नेट इंटरनेट वगैरह कुछ यूज नहीं कर सकते, बाहर के शोज नहीं देख सकते, सब कुछ आंखें बंद करके सिर्फ हमारे बारे में अच्छा अच्छा बोलो। It's not like that. और अगर ऐसा है then democracy is gone right now, आप कुछ नहीं बोल सकते। अब इस चीज के ऊपर में भी जाकर के कुछ झंडू लोग नीचे comment में जाकर के लिखेंगे कि बेटा तू इस देश में है बोल करके ऐसा बोल पा रहा है तो ठीक है बना दो तालिबान, बना दो यार नॉर्थ कोरिया बना दो और ऐसे ही शासन कर लो, ठीक है चलेगा ना, क्या प्रॉब्लम है। वैसा अगर बोलेंगे ना तो जो आप comment कर रहे हो ना वो भी आप नहीं कर सकते। फ्रीडम ऑफ स्पीच तेल लगाने गया, कुछ नहीं कर सकते। So stop stabbing on them कि भाई ये गलत किया है ऐसा करके।
गलती हर किसी से होती है, लेकिन जो गलती को जिस तरह से लिया जा रहा है as a criminal offence, that's bad, very bad. जाकर के देखो, बहुत सारे ऐसे क्रिएटर्स हैं, बहुत सारे ऐसे राइटर्स हैं जो अपने ही देश के बारे में अच्छी सी अच्छी और बुरी सी बुरी चीज़ें जो है बताया है बुक्स में। अब उनको बैन नहीं कर दिया गया, उनके देश ने ये नहीं बोला कि आओ हम तुमको जेल में डालेंगे, खाली वापस आकर के देखो। What we can do, क्या लगता है सॉल्यूशन क्या है, आपको क्या लगता है, comment करके बताओ। बस इतना ही सा बोलना चाहता था। I am very sorry, video काफ़ी लंबा हो गया है। मिलता हूँ नेक्स्ट video में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।